कपड़ा मंत्रा लेक अनुसार खरीफ फसल 2019-20 के लिए देश में अभी तक 1.25 क्रोड से ज्यादा हेक्टर भूमी में कपास की बुआई हुई है जो पिछले साल की तुलना में लगबग 7.3 फीसदी अधिक बुआई है जबकि इस साल पिछले साल की तुलना में पंजाः, हरियाना, विराजस्तार में खरीफ फसल कपास की बुआई लगबग 18.3 जीरो लाख हेक्टर में हुई है पिछले साल कपास सत्र 2018-19 में यह बुआई 15.3 पांच लाख हेक्टर में हुई थी सुत्रों के अनुसार देश में कुल हुई बुआई में 93.6 फीसदी बिटी कपास के तहत रखबा रहा है यह रखबा तीन साल पहले गिरकर 90 फीसदी रह गया था सुत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक इस बार मौनसुन वर्षा के असमान वितरन से गुजरात, महराश्टर, तेलंगाना, व्यांदर परदेश आदी पर मुख कपास पैदावार राज्यों में फसल को हानी हुई है इस हानी को रूई तेजड़ी ये बड़ा पूल देते नजर आ रहे हैं लेकिन उसमें कोई सचाइब भी नहीं है क्योंकि देश में सबसे ज्यादा कपास पैदा करने वाले राज्यों महराश्टर में 31 अगस्तर कपास की बॉई 43.7 लाख हेक्टर पार कर चुकी है कोटन एसोसियेशन ओफ इंडिया के अनुसार देश में 31 अगस तक 3.1-2 क्रोड गार्ट पैदावार होने की बात कही है इस साल देश में कपास पैदावार रिकोर्ड होने की संभावना को देखते हुए भारतिय कपास निगम काफी चुकना हो चुका है इस बार CCI ने नई कपास की लगबग एक करोड गार्ट खरीदने का लक्षे रखा है कपड़ा मंत्राले के अनुसार भारत में नया कपास सतर एक अक्तूबर से सितंबर महिने तक यानि 12 महिनों तक चलता है निगम ने अभी तक सबसे अधिक कपास साल 2014-15 सतर लगबग 96 लाग गांट कपास खरीदी थी बाजार जानकारों के अनुसार पंजाब हर याना वे राजस्तान में रोजाना 5000-5550 गांट कपास आवक बन गई है लेकिन इस सबता कपास आवक और बढ़ जाएगी सरकार ने कपास सतर 2019-20 के लिए MSP कपास 5550 रुपे वे मीडियम स्टैपल 5250 रुपे प्रतिक विंचल निधारित किया है कपास सतर 2018-19 के दोरान देश में कपास पैदावार 40-45 लाग गांट कम होने की खबरे आने पर ज्यादा कपास जिनरोवे रुई तेजडियों ने लाखो गांट रुई स्टोक कर लिया लेकिन स्टोक की स्टोक को ये रास नहीं आया और नुकसान में ही स्टोक बेचना पड़ा सुत्रो से मिली जानकारी के अनुसार अधिकतर रुई कारोबारी मंदी में ही नज़र आ रही है रुई मंदडियों का कहना है कि नुवंबर महा में रुई भाव 4,300 रुपे तक पहुन सकती है क्योंकि कताई मिलो की वर्तमार आर्थिक हालात या नहीं बिकने से उनके उध्योक संकट में पड़ चुके है हाल की बड़ी कताई मिलो का इस संकट में निकल पाना कठी नज़र आ रहा है आज पुराने रुई भाव में 32 साल की तुलना में 400 से 500 रुपे मन गिरावट आ चुकी है पिछले एक साल से अगर तुलना की जाए तो लगबग 500 रुपे मन रुई नीचे चल रही है और रुई भाव आगे भी नीचे चलने की उमीद है आपको अगर हमारा वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें साथ ही यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मोर अपडेट्स जानने के लिए बेल आइकन को दबाना ना भूलें